Hello friends, welcome to just for you channel. और फ्रेंड्स, आज मैं आपको दिखाने वाला हूं कैसे आप आपका घर पे पुराना जो LED Bulb होते हैं जो डैमेज हो चुका है वो उसको आप कैसे रिपेयर कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, यहाँ पे देख सकते हैं कुछ यहाँ पे पुराना LED Bulb मेरे पास है और ये सभी डैमेज हो चुका है, ये नहीं जल रहा है, तो उसको आप कैसे बहुत ही आसानी से रिपेयर कर सकते हैं मैं आज आपको दिखाने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, ये सभी को मैं पहले ही खोल चुका हूँ, तो फिर भी मैं इसको खोल के मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं सब कुछ यहाँ पे ओपन है और पहले से ही मैं इसका जो ड्राइवर है उसको मैं निकाल लिया था। तो यहाँ पे ड्राइवर यहाँ पे जल गया है। तो आपका अगर ऐसा है, अगर आपका ड्राइवर वाला जो LED Bulb है वो ख़राब हो चुका है तो उसको आप कैसे बहुत ही आसानी से और बहुत ही कम पैसे पे आप इसको रिपेयर कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, इसको रिपेयर करने के लिए सिर्फ आपका सात रुपया खर्चा होगा। सात रुपया क्यों, मैं आपको बता देता हूँ। तो इसके लिए फ्रेंड्स आपको ज़रूरत होगा एक DOB का। तो यहाँ पे फ्रेंड्स अगर आप बल्क में DOB खरीदते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ट्वेंटी पीस एक साथ बल्क में खरीदा हूँ मैं। और इसको अगर आप लोकल मार्केट से खरीदते हैं तो इसका प्राइस बहुत ही कम आ जाते हैं। और फ्रेंड्स, ये DOB है, मतलब डायरेक्ट ऑन बोर्ड है, मतलब इसको आप डायरेक्ट एसी के साथ कनेक्ट करके आप इसको चला सकते हैं बहुत ही आसानी से। और फ्रेंड्स, यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे कुछ सर्किट्स कुछ ऐसा यहाँ पे आते हैं और ये नाइन वाट का है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स चलिए जल्दी से मैं इसको एक तोड़ लेता हूँ यहाँ से। उसके बाद यहाँ पे हीट सिंक पे इसको फिट कर देता हूँ। और फ्रेंड्स, यहाँ पे एक चीज़ आपको ज़रूरत होगा जो है फ्रेंड्स MOV। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मेरे पास जो MOV है वो कुछ अलग वैल्यू का है, लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पे आप seven D five six one के जो आपका MOV मिल जाते हैं तो वो आप खरीद सकते हैं। और फ्रेंड्स अगर आपका पास टेन डी आपको मिल जाते हैं तो टेन डी भी आप यहाँ पे चला सकते हैं नाइन वाट के साथ। लेकिन फ्रेंड्स वहाँ पे आपका ब्राइटनेस कुछ काम आएगा, तो नाइन वाट के साथ अगर आप चलाना चाहते हैं seven D five six one के सबसे बेस्ट है। तो फ्रेंड्स चलिए जल्दी से इसको फिट कर लेता हूँ। और यहाँ पे फ्रेंड्स जो हीट सिंक है, यहाँ पे पुराना वाला जो LED Bulb का जो हीट सिंक है वही यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पे। और इसके अंदर से यहाँ पे मैं जो एसी करंट का जो वायर है उसको यहाँ से मैं घुसाऊंगा। और उसके बाद यहाँ पे फ्रेंड्स यहाँ पे दो पॉइंट आपको नज़र में आ रहे हैं, एक है एल दूसरा है एन। तो यहाँ पे फ्रेंड्स एल एन जो पॉइंट है यहाँ पे आपको इसको कनेक्ट करना होगा। यहाँ पे कोई भी प्लस माइनस का सेक्शन नहीं है, एसी करंट है, आपको पता ही है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स एल और एन पे आपको यहाँ पे लगाना होगा। तो चलिए फ्रेंड्स जल्दी से इसको सोल्डरिंग कर लेता हूँ। तो सोल्डरिंग सबको ही करना पड़ता है, तो जल्दी से मैं इसको सोल्डरिंग कर लेता हूँ। और अभी फ्रेंड्स पेस्टिंग टाइम, मतलब यहाँ पे आपको हीट सिंक पेस्टिंग करना होगा। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हीट सिंक का जो एल्युमिनियम प्लेट है इसके ऊपर आपको ये जो व्हाइट पेस्ट है, ये हीट सिंक वाला जो पेस्ट है इसको आपको यहाँ पे लगाना होगा। और हीट सिंक का जो डिब्बा है फ्रेंड्स वो आप दस रुपया पे आपको लोकल मार्केट से मिल जाएगा और यहाँ पे आप उसको यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही कम यूज़ होगा यहाँ पे। तो यहाँ पे लगाना है और इसको फिट कर देना है। दैट्स इट फ्रेंड्स, बहुत ही आसान है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स देख सकते हैं यहाँ पे कनेक्शन हो चुका है। अभी यहाँ पे बैक साइड पे जो होल्डर का कैप है उसके साथ यहाँ पे कनेक्ट करना पड़ेगा। तो पीछे तरफ आपको सोल्डरिंग करना पड़ेगा, लेकिन उससे पहले मैं एक बार टेस्टिंग कर लेता हूँ।
तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे स्विच ऑन करने से ही यहाँ पे जल रहा है। और यहाँ पे फ्रेंड्स ब्राइटनेस थोड़ा बहुत कम है लेकिन ठीक ठाक है। रूम पे बहुत ज़्यादा रोशनी है, अभी रिकॉर्डिंग चल रहा है इसलिए फ्रेंड्स रूम पे बहुत ज़्यादा रोशनी है, उसमें बहुत ही अच्छा चल रहा है, नाइन वाट का है और ये ठीक ठाक है फ्रेंड्स, कम चल जाएगा। तो फ्रेंड्स एक लाइक तो बनता है फ्रेंड्स, प्लीज़ एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। और अभी फ्रेंड्स यहाँ पे दिखा देता हूँ एमओबी को अगर आपको कनेक्ट करना है तो कैसे तरह कनेक्ट करना है। यहाँ पे से फ्रेंड्स यहाँ पे एल और एन जहाँ पे आपने एसी का दो वायर लगाया है वहाँ पे ही आपको इसको सीरीज पे यहाँ पे लगाना होगा। दैट्स इट फ्रेंड्स, बहुत ही आसान है। आपको अगर सही वैल्यू का आपको एमओबी मार्केट पे मिल जाते हैं, मेरा लोकल मार्केट पे नहीं मिला था इसलिए फ्रेंड्स अभी मैं नहीं दिखा पा रहा हूँ, लेकिन अगर आपके पास है तो आप इसको लगा दीजिएगा और ये बहुत ही अच्छा होगा, एकदम ओरिजिनल जैसा आपका ये LED Bulb काम करेगा, कोई भी परेशानी कोई भी टेंशन नहीं होगा। जो थोड़ा बहुत लैग होते हैं वो भी आपका नहीं आएगा और इसका लॉन्जिविटी भी बढ़ जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं जो वायर के साथ कनेक्ट किया हूँ थोड़ा बहुत लंबा है, तो इसलिए फ्रेंड्स पिछले वाला जो हिस्सा है बल्ब का तो वहाँ पे मैं इसको मेजरमेंट ले लेता हूँ और कट करके वहाँ पे मैं इसको सोल्डरिंग कर देता हूँ। बहुत ही जल्दी से मैं इसको सोल्डरिंग कर देता हूँ और उसके बाद मैं इसका प्राइस के बारे में मैं आपको साथ बात करता हूँ। तो फिर अभी बात करता हूँ इसका प्राइस के बारे में। तो DOB का मार्केट प्राइस जो होते हैं, अगर आप 20 पीस एक साथ आप खरीदते हैं तो छः रुपीस आपको पड़ जाते हैं नाइन वाट का। अगर आप ज़्यादा वाट का खरीदते हैं तो आपको थोड़ा बहुत ज़्यादा पड़ सकते हैं, लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पे मैं नाइन वाट का खरीदा हूँ तो इसका प्राइस मुझे पड़ा है सिक्स रुपीज़ लोकल मार्केट पे। अगर आप इसको ऑनलाइन पे परचेस करने जाते हैं तो वहाँ पे आपको ज़्यादा पैसा लगेगा। और फ्रेंड्स ये जो एमओबी है इसको अगर आप बल्क में खरीदते हैं, अगर आप पाँच सौ पीस या हज़ार पीस आप एक साथ खरीदते हैं तो आपको यहाँ पे एट्टी पैसा या सेवेंटी पैसा आपको पड़ेगा, बहुत ही चीप रेट पे आपको मिल जाएगा। और फ्रेंड्स अगर आप इसको लूज मार्केट पे खरीदते हैं, लूज अगर लोकल मार्केट से भी खरीदते हैं तो आपको एक रुपया लग जाएगा। और फ्रेंड्स अगर आप इसको ऑनलाइन परचेस करते हैं तो वहाँ पे आपको ज़्यादा पैसा देना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे पीछे मेरा सोल्डरिंग कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पे बल्ब का जो कैप है उसको मैं यहाँ पे लगा दिया है और यहाँ पे बल्ब टोटली रेडी हो चुका है और अभी इसको टेस्टिंग करना पड़ेगा। तो टेस्टिंग टाइम फ्रेंड्स, तो इसको टेस्टिंग करता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं लगा दिया है, यहाँ पे मेरा पास एक लाइट स्टैंड था तो यहाँ पे लगा दिया है। तो अभी फ्रेंड्स यहाँ पे स्विच ऑन करता हूँ और यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे जल रहा है, बहुत ही अच्छा बिंदास जल रहा है। यहाँ पे पुराना फेंका हुआ जो LED Bulb था वो जल रहा है और बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं। तो आप भी घर पे बहुत ही आसानी से और बहुत ही कम पैसे पे आप पुराना वाला जो LED Bulb है उसको ना फेंक के आप उसको रिपेयर कर सकते हैं और आप उसको दोबारा यूज़ भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो पे इतना ही। इस वीडियो को आपको कैसा लगा है तो प्लीज़ मेरा वीडियो का नीचे कमेंट सेक्शन है वहाँ पे लिख के जरूर बताइएगा। और फ्रेंड्स अगर अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन पर जरूर क्लिक कीजिए। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो पर आपको फिर से जुड़ूंगा एक नया वीडियो लेके। तब तक के लिए गुड बाय।